असलाम आलेकुम देखिए सब आज आप लोगों के दर्मियान में आने की एक खास वज़े ये है कि आज हमारे महतरम बैरिष्टर असदुद्दीन उईसी सहाब जो है रांची डिस्ट्रिक में गए वे हैं जारकन स्टेट जारकन स्टेट का जो रांची डिस्ट्रिक है उसके अंदर एक बाई एलेक्शन हो रहा है मंधार एसेमिली कांस्टेंसी का ये बिल्कुल ट्राइबल कांस्टेंसी है तो ट्राइबल कांस्टेंसी का मंधार एस्मिली कांस्टेंसी में वहाँ पर बाई एलेक्शन होने की वज़े ये है कि वहाँ के जो मौझूदा विधायक थे वहाँ के जो भी ये मिले थे जिनका नाम बंदू तिर्की थे पहले ये इंडिपेंडेंट एलेक्शन जीते थे उसके बाद में कुछ करप्षन और कॉंग्रेज जाइन किये फिर कुछ करप्षन चार्जस में उनको सीट से हटा दिया गया तो अब उनु जो है कॉंग्रेज के केंड़ेड है जैसा कि आप जारकंड का बाई एलेक्शन इसलिए भी बहुत अहम है कि वहाँ पर हाली में ये जो गुस्ताखी रसूल की ये प्यारे नभी स्लिए लाई सलम की शान में गुस्ताखी के बाद में वहाँ पर साहिल और मुदस्सिर का दो जनों का वहाँ पर पुलीस फाइरिंग में इंति जो गए हैं वहाँ पर AI, MIM उनकी पार्टी का कोई कैंडड नहीं है वहाँ पर जो बाई एलेक्शन चल रहा है जून तेवीस को जून तेवीस दो हजार बावीस को वहाँ पर एलेक्शन है और जून छिबिस को इसकी काउंटिंग होने वाली है तो वहाँ पर कॉंग्रेस क एक कैंडड है और बीजेपी का एक कैंडड है ये सीड जो है मंदार सीड पहले जो है बीजेपी की सीड थी ये तो उसको ये इंडिपेंडेंट कैंडड हराने के बाद में कॉंग्रेस को जाइन किया था तो दूबारा बीजेपी कोशिश कर रही है कि मंदार SMA सीड को हासि वहाँ पर जो अंसित किये गए मिले बंदू तिरकी उनकी बेटी शिलपा नेहा तिरकी को टिगिट दिया गया है और बीजेपी से जो है एकसे मिले जो पहले एलक्षन हा रहे थे गंगोतری कुर्जियन एकसे मिले को बीजेपी का टिगिट दिया गया है कांग्रिस और BJP का कांटे का मुखाबला है वहाँ पर स्वी ऐज़ काया mountain का मुखाबला है तो वहाँ पड़ का कंड़ेट जो सब्धा में मिनिस्टर भी था देवकुमारदान تو वो independent election लड़ा है असादौ्दिन UAC मجलिस के कंड़ेट की ताइट में नहीं गें हैं धान की ताइद में असद उद्दिन उएसी आज महाँ पर मेटिंग करने गए कल तक ये हुआ कि औरंगाबाद के जो कार्परेटर्स थे शिफसेना को ओड़ दिये शिफसेना में ये बात आप लोगों के सामने आई हालिया में बिहार के पांच अमेले कि धर गए क्या ओट करें आप लोगों को मालूम है महराष्टरा के दो अमेले नाम तो बोले हम इमरान परताब गड़ी को ओड़ दिये लेकिन बाद में रिपोर्ट आई कि इमरान परताब गड़ी के पास 44 ओट थे 42 जीतने के लिए है तो फिर माइम के ओट किसको गए तो आज जो है कॉंग्रेस की दुश्मनी में अस्वाद दिन ओए सी इतने अंदे हो गए कि जाके बीजे पी के साबखा मिनिस्टर देव कुमार धान पहले मिनिस्टर थे ने थे याद नहीं मुझे उनकी ताइद में वहाँ पर आज जल्सा कर रहे और वहाँ पर जाके गालियां किसको दे रही वहाँ के कॉंग्रेस डॉक्टर इर्फान अंसारी जो जमतारा के सिमली कांस्टेंसी के मिले है और जारकंड परदेश कॉंग्रेस कमेटी के सदर है एक मुसल्मान इनको कहीमी गालियां दे रही बोल रहीं कि तुम्हारी वज़े से जो है बच्चे पॉलीस फाइरिंग में मर गए तो मैं वही असद अद्दीन ओएसी से ये पूछना चाह रहा हूं कि आलेर में हैदराबाद के पांच बच्चों को साथ अपरेल दो हजार पंद्रा को आलेर में इनका पांच को मारे तिलंगाने में ऐसा हुआ तिलंगाने में किसकी सरकार रह भाई टीर्स की सरकार है और अई इम डीर्स जोने पिछले आठ साल से पावर शेरिंग में है बरंगल में लाकप में एक बिहार के एक उतर परते है के मुझफर बच्फर नगर के लड़के को यहां पर वरंगल में लाकब डेट में मार जिये हैं तो असद अद्दिन उएसी पिछले आठ साल में एक मरतबा भी पारलिमेंट में आले रेंकाउंटर में जो बच्चे मुस्लिम बच्चे उनके हलके के हैदराबाद पारलिमेंट हलके के बच्चे उनके भाई असद अकबर अद् करके वहाँ पर बीजेपी को जिताने के लिए वहाँ पर गए हैं यखिनां ठीक है वहाँ पर गए आप बहुत अच्छा काम करें लेकिन एलेक्शन में जाके आप बीजेपी के साबेखा रिबल कैंडिड को क्यों मदद कर रहे हैं ये मेरा सवाल है दूसरी चीज़ यहाँ प पार्टी का एक मेले वागबोड में है टी आरेस की सड़कार को इनकी ताइद है ये टी आरेस को इनकी ताइद है दरगा हज़रत हुसे इन्शावली की एक एहम जमीन जो पचास कोड की है मुसल्मानों की जमीन वागबोड केस हार गया टी आरेस गौवर्नमेंट केस जित तो आप इधर गौवर्नमेंट में भी है इधर आप जो है वर्गबोट के मिंबर भी है मुसल्मानों की पचास कोड़ की अमलाक का जो है नुकसान हो गया तो आप जो है उसमें आवाद ने उठाए आज की तारिख तर चा वज़े है चौँ खामुश है सदो दिनों इसी आप आप जाके मनधार में वहाँ पर पॉलराइजेशन कर रहे हैं वहाँ जाके डाक्टर इर्फान अंसारी कांग्रेस के मिले के खिलाफ में बोल रहे हैं आपके हलके में आले रेंकाउंटर हुआ तो आप नहीं कुछ बोल रहे हैं आपके हलके में वक्त की जैज़ातें तबा से लेके दोहजार अठारा तक बीजे पी की गौवर्मेंट थी वहाँ पर पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा माब लिंचिंग में मुसल्मानों को अगर मारा गया तो बीजे पी रूल इस्टेट जारकण में मारा गया में दोहजार पंदरा से लेके डिसंबर दोहजार अठारा तक सत्रा डेथ हुए सत्रा लोग सत्रा मुसल्मानों को माब लिंचिंग में बीजे पी के दोरे अख्तेदार में जारकण में मारा गया आज वही बीजे पी को जिताने के लिए असादोतीनों एसी पोलारिजेशन करने के लिए मनदारे सेमिली कांस्टेंसी रांचे डिस्टिक जारकण में जा पहुँचे हैं आप आज का पुरा जितने भी लोग है पड़े लिखे हैं मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कैरवान मैगजिन में 30 सेप्टेंबर 2019 की एक रिपोर्ट है आप पढ़िए किस खदर मुसल्मानों पे जलूम किया गया जब बीजे पी रूल बाई जब जारकण में बीजे पी की रूल थी पार्टी रूलिंग में थी वहां का सीम था और आज जिसकी ताइद में देव कुमार धान की ताइद में जो असद अद्दिन O.A.C गए ये वो सिटिंग में ले था जब ये जिस खद पे ये 17 मुसल्मानों को मारा गया असद अद्दिन O.A.C को 17 मुसल्मानों के मरने का अफसोस नहीं है लेकिन कांगरेस की दुश्मनी में देव कुमार धान के पाइद में चले गए तबरेज अंसारी जारकड में 17 जून 2021 को एक तबरेज अंसारी को जा अलेक्ट्रिक के पोल से बन के मारे थे याद है आप लोगों को इसको इतना मारे थे के चौरी के यलजाम में धिफट केस में लेकर जा के फिर बाद में उसको केस में बुक करके अधमरा तबरेज अंसारी को जेल को बेजे चार दिन के बाद में उनने जेल में मर गया और एक ही खानदान के ये चर्वाहे थे जिनके उपर जो है ये गायों की स्मगिलिंग कर रहीं बोलके शेख हलीम, मुम्मद साजीद, सिराच खान और नाइम 18 में 2017 को एक ही खानदान के चार लोगों को मारजी एक खवातिं को जखमी करे थे ये भी जारकड में बीजेपी रूलिंग इस्टेट में हुआ, उस वक्त पे मैं समझतों ये देव कुमारधान, आज जिसकी असदो दिनोईसी ताइद में गए, ये बीजेपी का हमिल ले था, बीजेपी की गवर्मेंट में सतरा मुसल्मानों को मारे, एक ही खानदान के, चा करवन मैगजिन का रिपोर्ट निकालिए, निकाल के पड़े तो मालुम होंगा कि किस खदर पांच साल में मुसल्मानों पे जलुम हुआ, ठीक है, आपको कांग्रेस से दुश्मनी है, कांग्रेस बहुत खराब जमात है, आप जाईए वहाँ पर, लेकिन आप दूसरे स्ट के अपर लोग मुसल्मान एतिजाज करें, तो आपका जहां पर मिले है, नामपली कांस्टेंसी और कारवन कांस्टेंसी के दर्मियान में, जो महिजी पटनम पे, यहां की तिलंगाने की पोलीस, हज़राबाद की पोलीस, लाटी चार्च करके, कई नोजवान बच्चों को जखमी करें, आपके स्टेट में यहां पर कई वाकियात पेशा रहीं, मक्का मस्जिद में बम धमाका हुआ खातिल बाइजद बरी हो गए, आज तक असद अदिनों एसी ने बोल रहें, यहां पर आपके, मैं समझतों निर्मल के आगे कोई गौव में जो है, वहां पर जिन मानों को जिन्दा जला दिये, खातिल बाइजद बरी हो गए, असद अदिनों एसी तुम्हारे मुझ को लखवा हो गया, तुम नहीं बोल रहें तुम जाके जो है, तबरेस अंसारी की, और इuşान अंसारी के खिलाफ में, मिल्ये के खिलाफ में, महाँ पर बोल रहें, साहि करकंड को गए आज उत्तर परदेश में आज उत्तर परदेश के मुसल्मानों के जिल पे हाथ रख कर पूछवा कि उत्तर परदेश में आज मुसल्मानों पे योगी का जो जलुम हो रहा अगर मंजली से तिहाद المسلمین वहाँ पर नहीं लड़ती सियासी जमात है लड़ने का सुप कोई अख्तियार है हमारे को एतराज नहीं है लेकिन जो हालिया रिजल्ट है उसमें जो है पचास ऐसे सीट है जहां से समाजवादी पार्टी एलेक्शन हारी है जो हजार और पांच सो के उसमें 48 सीट ऐसे है जहां पर मन्जलिस का कैंड़ेट 100, 200, 500, 1000 ओट लेके समाजवादी पार्टी के विनिंग कैंड़ेट को हराए और बीजे पी के कैंड़ेट को वहाँ पर जिता है जिसकी वज़े से योगी सरकार बनी अगर आज योगी मुसल्मानों पर जलुम कर रहा तो इसके राज जिम्मेदार असाद अद्दीनों इसी है या नहीं ये बताईए असाद अद्दीनों इसी जारकंड जो गए हैं जो मंधार में गए हैं वहाँ पर वोट पोलराजेशन करके बीजे पी के कैंड़ेट को जिताने के लिए गए हैं मैं तमाम मंधार के मुस्लमानों से अपील करूँगा क्योंकि वहाँ परी राज नाज़ुक है जो मंधार कांस्टेंसी है वहाँ पर त्री लेक फिफटी फ़ॉर तोजन ओट है वन लेक सेवंटी फाइ तोजन वहाँ के ट्राइबल ओट है, सरना ओट है 74,000 हिंदू ओट है 70,000 मुस्लिम ओट है क्रिश्चन ओट 30,000 है यानि एक लाक ओट है माइनरेटी ओट माइनरेटी ओट जो है अगर वहाँ पर ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो साबेखा बीजेपी से जिसका तालुख है जिसको माइम ताहित कर रही अगर इन्हें एक 5000 भी मुस्लिम ओट ले लिया तो वहाँ पर बीजेपी का जितने के इमकानत है तो बराए करम जितने मंदार एसमेली कांस्टेंसी के मुसल्मान है मैं हैदराबास से अमजद उल्ला खान बात कर रहा हूँ ये आपको मैं इल्म दे रहा हूँ के यहाँ पर के मुसल्मानों के लिए असद उद्दीनों इसी टोटल फेलियर है साथ साल से इनकी पार्टी रूलिंग में है इनके बाप इनों इनके भाई लेकिन उसके बावजुद यहां के कई वाकियात पे मुमू चेवे हैं जिसा मैं बताया इनके बातों में मत आईए और मैं हमारे डॉक्टर इर्फान अंसारी साथ से भी जो मिले है जमतारा के उनसे भी मैं गुजारिश करूँगा कि आप एक मरतबा हैदरबाद आईए इनकी स्टड़ी करिए और ताकि आप महारे के मुसल्मानों को पूरा हालात बता सकते हैं यार जिन्दा सोबत बाखिए